Hello, how are you dear student? Today we are going to read the remaining part of 16th chapter. The chapter name is The Adventures of Gulliver Travels. Dear students, first part of this chapter we have already discussed in last video. Dear students, जैसे आपने देखा कि ये जो स्टोरी है गुलिवर ट्रैवल्स में से जोनाथन स्विफ्ट के द्वारा लिखी गई है, उसमें से एक पार्ट है। हमने देखा देखा था कि जैसे लिलीपुट पे पहुंच जाते हैं गुलिवर और वहाँ जाके ये बड़ी मुश्किल से आइलैंड पे पहुंचते हैं और वहाँ बिल्कुल ड्राफ्ट इंसान पीपल होते हैं जो इनको बांध देते हैं और जब ये अपनी आइज़ मूव करके उनको देखते हैं तो वो डर के मारे कुछ वहाँ से ऊपर से जंप करते हैं। उनकी जो हाइट ओनली सिक्स इंचेस होती है और कुछ उसमें से बैडली हर्ट हो जाती हैं। तो now start. One of them came very close and called out in a high clear voice, but I could not understand his language. तो यहाँ पे जो गुलीवर है वो कह रहे हैं कि उनमें से आ, कुछ थे जो मेरे पास आए और बिल्कुल ऊंची आवाज़ में वो बोले, लेकिन मेरे को वो समझ उनकी लैंग्वेज नहीं आई। Laying here made me feel very uncomfortable. I tried to free myself by breaking some of the strings which had been tied to stake in the ground. तो वहाँ पर मेरे को बिल्कुल बांध दिया गया था और वहाँ से मैं बिल्कुल अनकंफर्टेबल या बेचैन फील कर रहा था। वहाँ से जो उन्होंने स्ट्रिंग होती है डियर स्टूडेंट्स डोरी, या फिर उन्होंने जो पतली पतली जो रस्सी बांधी हुई थी उनको जो ज़मीन में उन्होंने स्टेक्स बनाए हुए थे वहाँ पर उनको टाइड किया था, तो उनको मैं उनसे फ्री होने की ट्राई जो की। I manage to free my left arm and try to pull hard on the left side of my head. तो फिर मैंने क्या किया कि मैंने अपने आप को मैनेज किया कि जो मेरी लेफ़्ट आर्म थी और जो मेरी लेफ़्ट हेड साइड थी हेड की, उसको मूव करने का। It was very painful, तो इससे मेरे को बहुत ज़्यादा पेन हुआ। But I succeeded in losing some more sticks, लेकिन फिर भी मैं सफल हुआ। जो उनमें से कुछ स्टॉक्स थे वो मैंने लूज कर दिए, वो थोड़े से ढीले हो गए। Now I was able to turn my head about two inches. तो अब मैं क्या कि मेरा जो हेड था वो मैं टू इंचेस ऊपर तक या फिर दोनों साइड में इसको टर्न कर सकता था। As I was I was doing this, जैसे मैं ये कर रहा था, the people the little people run away, तो वो वहाँ से भाग गए। I heard someone shout an order and at all at once about the about one hundred arrows shoot through the air at me. तो फिर जैसे वो वहाँ से भाग गए तो मेरे को जैसे दिखाई दिया कि उन्होंने जाके क्या किया, जो हंड्रेड्स की तकरीबन एरोज थे उन्होंने हवा में मेरी साइड वो किए। Those that landed on my face and hand felt like sharp needles. और वो मेरे फेस पे मैंने अपने फे वो मेरे फेस पे लगाने वाले थे, लेकिन मैंने अपने फेस पे अपने हैंड को किया और वो मेरे हैंड पे लगे आके, जैसे नीडल्स होती हैं सुई जैसी छोटी छोटी सुइयाँ वो हो, ऐसे वो उन्होंने मेरे फेस पे एरो को चलाया। Then I shouted with pain तो उसके बाद मैं पेन से बहुत चिल्लाया, मेरे को बहुत ज़्यादा पेन हुआ। I covered my face with my left hand तो मैंने अपने फेस को लेफ़्ट हैंड से कवर uh, कर लिया and try to break all the strings और फिर मैंने uh, वो जो जितनी भी स्ट्रिंग्स थी उनको uh, तोड़ दिया। I wanted to get free but the little man shoot more arrows मैं वहाँ से uh, कोशिश कर रहा था कि वहाँ से फ्री हो जाऊँ, आज़ाद हो जाऊँ, लेकिन वो जो छोटे छोटे आदमी थे वो मेरी तरफ़ और भी एरोज को शूट कर रहे थे। Some try to push their spears into me कुछ में से तो जो अपनी उनकी स्पेयर्स थी वो मेरी साइड लेके आ रहे थे। Luckily my jacket was made of a strong cloth लेकिन एक खुशकिस्मत की बात है कि मेरी जो जैकेट थी वो बिल्कुल स्ट्रॉन्ग या बिल्कुल मोटे कपड़े से बनी हुई थी and their spears were not sharp enough to go through that लेकिन इसकी वजह से जो उनके वो थे तीर थे, वो धनुष थे, वो uh, नहीं जा सके अंदर। I decide to lie still मैं ऐसे ही, मैंने सोचा मैं ऐसे ही लेटा रहूँ। When the people saw me lying still जैसे लोग मेरे को बिल्कुल शांत लेटे हुए देखेंगे दे स्टॉप्ड शूटिंग तो वह जो ये चला रहे थे, मेरे ऊपर शूटिंग कर रहे थे, वो बंद कर देंगे। Then they built a little platform फिर उन्होंने एक प्लेटफॉर्म बनाया। Its top was about eighteen inches from the ground और जो प्लेटफॉर्म उन्होंने बनाया, उसकी जो हाइट थी ग्राउंड से वो एटीन इंच की ऊंचाई पर थी। One of the little man began to speak उनमें से एक आदमी ने वहाँ ऊपर जाके बोलना स्टार्ट किया but I could not understand anything that he said लेकिन मैं नहीं समझ सका क्योंकि वो अपनी लैंग्वेज में बोल रहे थे कि वह क्या बोल रहे हैं। I was in pain because it was so hot वो बहुत ज़्यादा ऊँचे में बोल रहे थे तो मेरे को कुछ मतलब समझ नहीं आ रहा था तो मेरे को बहुत पेन हो रहा था। I open my mouth और उस टाइम बहुत गर्मी थी, धूप थी तो मैंने अपना माउथ ओपन किया and pointed it to because I was hungry और मैंने ऐसे कुछ इशारा पॉइंट आउट होता है इशारा करना डियर स्टूडेंट तो मैंने कुछ इशारा किया ही अंडरस्टूड वो समझ गया। He ordered some people to place ladders against my side and this they did at once. तो फिर उसने अपने जो पीपल uh, थे, जो लोग थे, उनको ऑर्डर दिया। वो जो लैडर होती है, जो लकड़ वाली पौड़ी होती है, वो मेरी साइड लगाई। More than a hundred man climbed up और एक यानी कि हंड्रेड से ज़्यादा लोग ऊपर चढ़े, उन पे बास्केट लेके उसमें ब्रेड थे एंड मीट और उसमें कुछ मीट था। Their loaves of bread were so small जो ब्रेड थे वो बहुत ही, जो ब्रेड के पीसेस थे वो बहुत ही छोटे थे। That I ate three of them at a time यानी कि मैं उन तीन तीन ब्रेड को एक ही साथ खा सकता था। When I was thirsty उस टाइम मैं थर्स्टी था। They rolled a barrel close to my head वो बैरल को मेरे पास लेके आई। I held about half a pint of wine तो फिर मैंने वहाँ से काफ़ी सारा जो पानी है वो पिया। The little people were were pleased because वो मेरे से प्लीज्ड होता खुश होना, वो मेरे से बहुत ज़्यादा खुश हुए because I had eaten their food क्योंकि मैंने उनका जो फूड है वो खाया था। But when I wanted to be free लेकिन जब मैं वहाँ से फ्री होना चाहता दे मेड इट क्लियर उन्होंने ये साफ कर दिया that I could have food but not my freedom कि वो मेरे को फूड तो दे सकते हैं बट मेरे को खाना नहीं खिला सक, वो मेरे को खाना तो खिला सकते हैं बट वो मेरे को वहाँ से फ्री नहीं कर सकते। So dear students our lesson is complete. I hope you will understand this lesson properly. So thanks and have a nice day.